अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Samaira foods. और आज मैं आप लोगों के साथ लेकर आई हूँ सबका फेवरेट, बच्चों का फेवरेट chicken lollipop का रेसिपी। तो सबसे पहले इसको बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़ा बर्तन और उसमें मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें टू टेबल स्पून नमक ऐड किया है और साथ मैंने वाइट पेपर पाउडर ऐड किया है टू टेबल स्पून। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चाट मसाला, ये भी मैं टू टी स्पून ऐड कर रही हूँ और बाकी मैंने टेबल स्पून किया है। और वन टीस्पून मैं इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ और साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल ऐड कर रही हूँ फोर टेबल स्पून। ये मैं जो बना रही हूँ रेसिपी, ये दो के जी chicken lollipop के लिए है। आप अपने अकॉर्डिंग इसको कम और ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें फिर मैं इसमें ऐड करूँगी तीन अंडे, इसमें मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून जिंजर और टू टेबल स्पून गार्लिक पेस्ट। आप ये स्पून जो मेज़रमेंट स्पून होता है, इससे आप बनाए बहुत ही परफेक्ट बनेगा आपका कोई भी रेसिपी जो है। तो इसमें मैं वो ऐड कर रही हूँ और साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं चिंग्स का शेज़वान सॉस। इसमें ऐड करना है, सारा कमाल इसी का है, बहुत ही yummy होगा, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शेज़वान सॉस फोर टेबल स्पून। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी तीन से चार क्रश किया हुआ हरी मिर्च। आप थोड़ा सा पानी डालकर इसे ग्राइंड कर लें और इसे अच्छी तरह मिक्स करें। बहुत अच्छी तरह इसे मिक्स करना है ताकि हमारा कोई भी जो मसाला जितने भी हमने डाले हैं वो किसी में लम्स ना हो। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन कप मैदा, ये भी मेज़रमेंट कप का वन कप है, आप ये ऐड करें इसमें और इसे अच्छी तरह मिक्स करें। बहुत अच्छी तरह इसे मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे one table sorry one cup मैं इसमें ऐड करूँगी कॉर्नफ्लोर। सेम रहता है, जितना मैदा डालेंगे उतना हम लोग कॉर्नफ्लोर भी इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर मिक्स करने के बाद हम यहाँ देखिए मैंने chicken को वॉश करके रख लिया है। लॉलीपॉप का जो पीस होता है उस वो मैंने पीसेस काट लिए हैं। आप चाहे तो शॉप में बोल दें लॉलीपॉप का जो जो विंग्स वाला साइड होता है उसे अच्छे से कट कर लेना है। ये देखिए, और सारे पीसेस को हम जो हमने मैरिनेट मसाला बनाया उसमें हम मैरिनेट करेंगे इसे। आपके पास टाइम है तो आप अच्छा खासा इसको रख सकते हैं, वरना आप वन आवर इसे रेफ्रिजरेटर में रख दें। और फिर अब मैंने इधर एक घंटा हो चुका था तो मैंने इसे रिफाइंड ऑयल गरम करने के लिए रखा और फ्राई करने से पहले दस मिनट पहले आप इसे निकाल दें बाहर। अब इसमें ऐड करूँगी मैं ये मैगी मसाला, दो पैकेट आप मैगी मसाला ले लें, वो इसमें मैं ऐड करूँगी और इसे बहुत अच्छी तरह मिक्स कर लेना है।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और फिर मेरा जो तेल हमने जो चढ़ाया था वो गर्म हो चुका है। देखिए इस तरह से हम पहले chicken के पीसेस को डालेंगे। पहले बोन को पकड़ के हम उसे अच्छी तरह थोड़ा राउंड राउंड कर लेंगे ताकि जो हमारा chicken के पीसेस है वो ज़्यादा नीचे नहीं गिरे। पहले अच्छे से जो उसका गोश्त जो है वो अच्छे से फ्राई हो। पहले हम हाई फ्लेम पे गर्म कर लेंगे ऑयल को, उसके बाद फिर हम डालने से पहले मीडियम कर देंगे और पाँच से छः मिनट में हमारा chicken जो है लॉलीपॉप है वो फ्राई हो जाएगा। और सेम इसी प्रोसेस से बाकी बचा हुआ हमारा जितना भी chicken पीसेस है हम उसे फ्राई कर रहे हैं। फ्राई करने के बाद हम इस, इसके लिए ग्रेवी भी तैयार करेंगे, आप वो भी देखें। तो इसे मैं जल्दी जल्दी फ्राई कर और फिर हम एक बड़े से बर्तन लेंगे सॉस के लिए, जिसमें मैंने ऐड किया है फोर टेबल स्पून सेम रिफाइंड तेल है जो जो मैंने chicken फ्राई किया था उसी में से थोड़ा हम निकाल लेंगे सॉस के लिए। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ फोर टेबल स्पून जो मैंने चॉप्ड गार्लिक इसमें ऐड किया है। गार्लिक बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है chicken lollipop में, आप इसे ज़रूर इसमें ऐड करें, अच्छा खासा डालें। और फिर ये दो से तीन मिनट तक जब गोल्डन हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे, ये मैंने ऐड किया जिंजर का चॉप्ड चॉप्ड जिंजर मैंने ऐड किया इसमें। ये भी हम इसमें दो से तीन टेबल स्पून ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह सौटे कर लेंगे। पाँच से छः मिनट तक इसे सौटे करना और हम इसमें ऐड करेंगे टू मैंने मीडियम साइज़ अनियन लिया है जिसे मैंने चॉप्ड कर लिया है, ज़्यादा छोटा ना ज़्यादा बड़ा, मैंने जैसे इस टाइप का लंबा लंबा मैंने इसे चॉप कर लिया था, वो इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद फिर हम इसमें ऐड करेंगे गाजर, तो मैंने उसे भी चॉप कर लिया। देखिए इस टाइप से चॉप कर लेना है। फिर हम इसे ऐड करेंगे और दो तीन मिनट इसे भी सौटे करेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे कैप्सिकम। आपके पास जिस भी कलर का अवेलेबल हो उससे कोई मतलब नहीं है, पर ये देखने में अच्छा लगता है। तो मैंने, मेरे पास रेड था तो मैंने रेड किया, आप के पास ग्रीन है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे सॉस। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। यहाँ मैं four teaspoon soya sauce add कर रही हूँ। और फिर इसके बाद मैं ऐड करूँगी सोया सॉस के बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ ये रेड चिली। ये रेड चिली है, रेड टमाटो सॉस नहीं है, रेड चिली सॉस है। ये भी मैं इसमें तीन से चार टीस्पून डालूँगी। और फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटो सॉस। अगर आपको बच्चे को देना है तो वो मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप उसमें आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ मैं टू टी टेबल स्पून जो है वो टमाटो सॉस ऐड कर रही हूँ। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे शेज़वान सॉस।
और इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। और ये देखिए मैं इसमें शेज़वान चटनी जो है वो ऐड कर रही हूँ। ये भी हम इसमें ऐड करेंगे टू टू थ्री टेबल स्पून मैं इसमें ऐड करूँगी शेज़वान, क्योंकि ज़्यादा तीखा नहीं हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह हम इसे अब पूरी तरह मिक्स कर देंगे। और ज़्यादा देर तक हमें इसे मिक्स करने, क्योंकि जो वो क्रंची है वो रहना चाहिए, वेजीज़ में जो क्रंची है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसे हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स कर दें। आप चाहे तो ये सॉस पहले बना कर रख लें और जब आपके गेस्ट आएँ तो आप उसमें chicken फ्राई किया हुआ डाल दें। तो फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वाइट पेपर पाउडर। ये बहुत अच्छा टेस्ट देता है, आप इसे ज़रूर इसमें ऐड करें। और फिर वन टेबल स्पून मैं इसमें ऐड करूँगी अजीनोमोटो, जो चाइनीज़ साल्ट होता है वो मैं इसमें ऐड करूँगी। थोड़ा सा उसे पानी में घोल कर और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद हमारा जो सॉस है वो रेडी हो चुका है। अब जो हमने chicken फ्राई कर रख रखा हुआ है हम उसे ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह टॉस करेंगे। सारे chicken के पीसेस को मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को ज़रूर शेयर कीजिएगा। एक बार मेरे कहने पर ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही yummy बनता है। और आपको मेरा रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching this video. और ये देखने में इतना टेस्टी नहीं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। Thanks for watching this video. फिर मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।